Hello friends, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं कविता और Gupta Creative Recipe में आप सभी का स्वागत है। आज मैं पोहा से बनने वाली बहुत ही tasty नमकीन recipe शेयर करने जा रही हूं, जिसको आप आसानी से घर पे बना सकते हैं और इसको काफ़ी समय तक स्टोर करके रख सकते हैं और काफ़ी टेस्ट भी होता है।
मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल कर लें। तो इस नमकीन को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 250 ग्राम पोहा लिया है। इसे चूड़ा या Chivda भी बोलते हैं। चूड़ा को हम भून लेते हैं चार से पाँच मिनट के लिए और इसको लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो कढ़ाई में लग भी सकता है। और इसको हमें इतना भूनना है कि जैसे हाथ से छूने पे पता चल जाए कि ये चूड़ा अच्छे से भून गया है। पोहा को मीडियम फ्लेम पे भूनते हुए मुझे चार से पाँच मिनट तक हो गया है। इसका कलर भी पहले से लाइट हो गया है। थोड़ा सा चूड़ा लेके चेक कर सकते हैं। तो देखिए हाथ से तोड़ने में कितने अच्छे से टूट जा रहा है। तो ये पोहा अच्छे से भून गया है। तब हम इसको साइड में रख देंगे। अब हम दूसरा कढ़ाई लेंगे और इसमें हम पाँच से छः चम्मच तेल डाल देंगे।
अब मैं मूंगफली भून लेती हूँ। तो ये छोटे कटोरी से मैंने एक कटोरी लिया है, ये लगभग पचास ग्राम होगा। आप अपने इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको पसंद हो। सभी नट्स को मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे ताकि अच्छे से पक जाए, नहीं तो अगर तेज़ करके करेंगे तो लाल हो जाएगा बट अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। तो ये मूंगफली फ्राई हो गया है, तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पे मैंने आमंड्स लिया है, तो आमंड्स को मैंने हाफ हाफ कर लिया है, देखिए इस तरह से, ताकि देखने में भी अच्छा लगता है। तो ये लगभग कम से पच्चीस से तीस होगा। तो इसको भी हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। तो आप चाहे तो सभी को एक साथ भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन कुछ नट्स जल्दी फ्राई हो जाते हैं। तो ये हमारा बादाम भी फ्राई हो गया है, तो इसको निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम काजू बादाम को भी फ्राई कर लेंगे। तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा करके। तो सभी ड्राई फ्रूट्स को हमें लाइट ही भूनना है, ज़्यादा डार्क करके नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो ये काजू बादाम भी हमारा फ्राई हो गया है, तो इसको निकाल लेते हैं। थोड़ा सा नारियल भी डाल देंगे। तो नारियल को देखिए मैंने लंबा लंबा स्लाइस में कट कर लिया है, तो इसको भी हल्का भून लेंगे। किशमिश भी फ्राई कर लेते हैं। किशमिश से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, खट्टा मीठा। तो हमारे सारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो गए हैं। सभी ड्राई फ्रूट्स को एक में ही मैंने रख लिया है। तो अब हम फिर से उसी कढ़ाई को लेंगे जिसमें हमने चूड़ा को भुना था। तो अब इसमें हम दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। ये नमकीन बहुत ही कम तेल से बनता है और हेल्दी भी होता है। तो अब इसमें हम मिर्च डाल देंगे। मिर्च को मैंने दो भाग में कर लिया है, तो इसको कुछ देर के लिए भुनेंगे। अब इसमें हम आठ से दस कड़ी पत्ता डाल देंगे। आप कड़ी पत्ता की जगह धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं, लेकिन इसी वक्त डालें। तो इसको भी हम मिला लेंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच पिसा हुआ चीनी डाल देंगे। इससे मीठा नहीं होगा ज़्यादा, लेकिन बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट आएगा। तो इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें हम भुना हुआ चूड़ा डाल लेते हैं और फिर इसको अच्छे से मिला लेते हैं मसाला में।
मसाला भी अच्छे से मिल गया है चूड़ा में तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया हुआ है। तो अब हम इसमें सारे नट्स डाल देते हैं जो अभी हमने फ्राई किया था और सभी को अच्छे से मिला लेते हैं। तो ये हमारा चूड़ा में अच्छे से मिल गया है सारे ड्राई फ्रूट्स। तो इसमें मैं आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाल दे रही हूँ, इससे नमकीन और भी चटपटा हो जाता है। तो अभी तक हमने नमक नहीं डाला था, तो एक चम्मच नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। सभी को अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारे पोहा का नमकीन बन के तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें एक चौथाई काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको पसंद ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। तो अच्छे से मिला लें और इस नमकीन को आप काफ़ी समय तक बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। चाहे कहीं आप जा रहे हो तो इसको सफ़र में भी ले जा सकते हैं। काफ़ी अच्छा लगता है ये नमकीन। दोस्तों, ये हमारा चूड़ा का नमकीन बनके तैयार हो गया है, जो कि काफ़ी tasty बना हुआ है और देखने में बिल्कुल मार्केट के जैसा दिख रहा है। तो अगर आपको मेरी आज की recipe पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Like Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल कर लें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि कैसी बनी हुई है मेरी आज पोहा की ये नमकीन recipe. और पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और जो साइड में छोटी सी घंटी है उसको भी प्रेस करके ऑल कर लें, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फिर मिलेंगे कुछ चटपटी recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।